तो पहले फेज में 19 जिलों की नवासी सीटों पर वोटिंग के लिए चुनाव आयोग ने पूरी तैयारी कर ली है। पुख्ता इंतजाम इसके लिए कर लिए गए हैं। सुरक्षा व्यवस्था भी कड़ी कर दी गई है और इस फेज में दो करोड़ से ज्यादा मतदाता अपने अधिकार का इस्तेमाल करते हुए नजर आएंगे। आज हर एक अपडेट लगातार आपको हम देते रहेंगे। हर खबर गुजरात से जुड़ी हुई, गुजरात के चप्पे चप्पे पर हमारे संवाददाता, हमारे सहयोगी आपको हर अपडेट देंगे। तो आज पहले फेज की वोटिंग की हर खबर आप तक पहुंचाएंगे। और अब दूसरे दौर का प्रचार भी अपने अंतिम चरण पर पहुंच गया है, ये सब जानते हैं। आज पीएम मोदी भी गुजरात में तीन रैलियां करके चुनावी माहौल में काफी ज्यादा गर्मी भर देंगे, काफी ज्यादा गर्म माहौल कर देंगे। और इस सियासी माहौल में आज दो करोड़ वोटर्स लोकतंत्र में अपनी भूमिका निभाने के लिए पोलिंग बूथ पर भी पहुंचने वाले हैं। तो मतदान होगा आज नवासी सीटों पर। गुजरात में पहले फेज की वोटिंग में नवासी सीटों पर मतदान।
मेरे साथी जितने भी प्रत्याशी हैं उनके लिए मैं बेस्ट विशेस देना चाहूँगी और ख़ास करके भारतीय जनता पार्टी के जितने भी कार्यकर्ता भाई बहन हैं उनकी मेहनत का आज पूरा फाइनल डे है कि उनकी मेहनत रंग लाने वाली है।
इस स्मार्टफोन के युग में भी ये फोटो स्टूडियो बना के साल में 30 लाख कमा रहे हैं। आपको भी ये कमाना है, उनसे सीखना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
तो बस यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा मतदान हो। मैं लोगों को भी यही एक अपील करना चाहूँगी कि जितना हो सके उतना आप मतदान करें। लोकशाही का ये जो पर्व है उसे हमें as a part of responsibility, as a part of हमारी एक देश के लिए जो एक एक भावना है, हमारी देश के लिए जो फ़र्ज़ है, उसके प्रति हमें थोड़ा जागरूक और अवेयर रह के मैक्सिमम वोटिंग करना चाहिए।
आप देश की महिलाओं को भी रिप्रेजेंट कर रही हैं और यूथ को भी रिप्रेजेंट कर रही हैं। महिलाओं के लिए, यूथ के लिए क्या कहना चाहेंगे खासकर?
जो फर्स्ट वोटर्स हैं उनको ऑल द वेरी बेस्ट और आपके पास ऐसा महादान है कि आप एक वोट से जो पॉलिटिकल जितना भी एक आप रिस्पॉन्सिबल बन के देश के फ्यूचर को क्रिएट करने में आपका जो एक योगदान रहना चाहिए वो आपको हक मिल रहा है, तो उसका बहुत अच्छे से यूटिलाइज करें, बहुत अच्छे से अवेयर होके आपका वोट करें।
आप राजकोट जा रही हैं अभी वोट के लिए, तो वापस आप लोग आएंगे क्योंकि रविंद्र जडेजा जी का यहाँ पर वोट है, सो यहाँ की जनता से भी आप मिलेंगे और राजकोट में भी, दोनों ही जगह आप लोगों को अपील करने वाली हैं।
जी। जी, yes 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 thank you.
Thank you so much. Thank you.
तो राजकोट पुर से है उदय कनाड, जो कि इंद्रनील राजगुरु जो कांग्रेस में शामिल हुए, आपको बता दें आम आदमी पार्टी में थे, उससे पहले कांग्रेस में थे, फिर आम आदमी पार्टी में गए, फिर वापस वो आए हैं। लेकिन माजूरा सीट बहुत ही हाई प्रोफाइल सीट है क्योंकि हर्ष संघवी यहाँ से चुनावी मैदान में है और गृह मंत्री हैं वो गुजरात के। तो गुजरात में पहले चरण में 19 जिलों के लिए नवासी सीटों पर मतदान हो रहा है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है कि दो जो जिले वहां पर जो रीजन्स अगर कह सकते हैं क्षेत्र है, जिसमें कि सौराष्ट्र और कच्छ और साथ ही यहाँ पर साउथ गुजरात। अब साउथ गुजरात में बीजेपी बहुत स्ट्रांग है क्योंकि सूरत का इलाका जो पड़ता है, हालांकि यहाँ पर आम आदमी पार्टी ने लोकल चुनाव में बहुत अच्छा किया, तो देखना है कि कितनी टक्कर वो दे पाती है।
इस स्मार्टफोन के युग में भी ये फोटो स्टूडियो बना के साल में 30 लाख कमा रहे हैं।
आपको भी ये कमाना है, उनसे सीखना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
उसी तरह से सौराष्ट्र और कच्छ का जो इलाका है 2017 में ये कांग्रेस के लिए बहुत ही फायदेमंद साबित हुआ था, क्योंकि ये हार्टलैंड था जो पाटीदार पूरा आंदोलन हुआ था और पाटीदारों ने खुलकर वोट किया था, जमकर वोट किया था उस दौरान कांग्रेस के लिए। लेकिन पिछले 2017 से लेकर अब तक अगर देखा जाए तो करीब 20 जो कांग्रेस के विधायक हैं जो कि सौराष्ट्र और कच्छ के इलाके, सौराष्ट्र के इलाके से आते हैं, जो बीजेपी में शामिल हुए थे, उनमें से ज्यादातर को बीजेपी ने टिकट दिया है। अब देखना है कि क्योंकि 2017 का जो पाटीदार आंदोलन है वो फेज आउट हो चुका है पूरी तरह से, और जो उसके मुख्य जो चेहरे थे जैसे कि हार्दिक पटेल है वो खुद बीजेपी में शामिल हो चुके हैं। तो ऐसे में सौराष्ट्र बीजेपी के लिए हमेशा से एक बहुत ही क्रूशियल इलाका रहा है, लेकिन जहां पर कांग्रेस ने हमेशा बाजी मारी है, इस बार क्या होता है। तो सौराष्ट्र में इस बार देखना है कि कांग्रेस कितना गेन कर पाती है, साउथ गुजरात में सूरत में देखना है कि आप कितने अपनी जगह बना पाती है। तो कुल मिलाकर इस बार जो पहला फेज जो जा रहा है इसमें एक रीजन जो है जहां बीजेपी स्ट्रांग है साउथ गुजरात, और वही कह सकते हैं कि जो सौराष्ट्र और कच्छ है वहां पर स्ट्रांग है कांग्रेस।
india TV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।